हेलो दोस्तों, देखिए मार्केट में एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। आप अगर यहाँ पर जाओगे तो आपको पता चलेगा स्मॉल कैप इंडेक्स जो इसका लो था लगभग चौदह हजार के आसपास, चौदह हजार से पंद्रह हजार तक एक हजार पॉइंट की अच्छी खासी रैली होती हुई नजर आई है। तो क्या यहाँ पर रैली की शुरुआत हो गई है या ये केवल एक भ्रम है, इल्यूजन है, यहाँ पर प्रॉफिट बुक करके निकलना चाहिए? उस सभी चीज़ों से रिलेटेड मैं यहाँ पर आपको एक इंडिकेशन देना चाहूँगा, ठीक है, और आपको बताना चाहूँगा कि एग्जैक्टली क्या हो सकता है, ठीक है ना। कंफर्म कुछ नहीं होता। अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ ना सकता है, तो मतलब हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो इसलिए हमेशा याद रखिएगा, जब भी किसी के बारे में भी, किसी के स्टॉक से रिलेटेड भी बात की जाती है ना, तो सकता है और सकती ही में जाता है, क्योंकि यहाँ पर स्पेकुलेशन चलता है कुछ, ओके, और कुछ यहाँ पर सही भी चला जाता है, कभी-कभी गलत भी चला जाता है। तो बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखने पे ध्यान दीजिए। और मैं हमेशा कहता हूँ सीखने पे ध्यान दोगे तो पैसा आपका डेफिनेटली बनेगा। आज नहीं बनेगा कल बनेगा, कल नहीं बनेगा परसों बनेगा, ओके। ये पेशेंस का गेम है। स्टॉक मार्केट क्या है, एक पेशेंस का गेम है। जितना आप पेशेंस के साथ प्ले करोगे, एक्सपीरियंस को लेते रहोगे, आपके लिए सारी चीजें आसान होती हुई नजर आएगी। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE करना है, बेल आइकन को हिट करना है, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करना है, और बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन है नहीं। बाकी यहाँ पर वीडियोस को जाके यहाँ पर देख सकते हैं, ओके, सीख सकते हैं। यहाँ पर सीखने के एक तो तरीका, यहाँ पर वीडियोस जाके देखिए, प्लेलिस्ट को गो थ्रू करिए, आपको बहुत सारी चीजें समझ में आएगी। अदरवाइज आपको अगर बारीकियां सीखनी है, क्योंकि बारीकियां बहुत सीखना बहुत जरूरी है कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जवाब। शेयर मार्केट यहाँ से, शेयर यहाँ से ही क्यों भागा, शेयर यहाँ से क्यों गिरा, ये सब आंसर भी तो आपको मिलने चाहिए ना। तो ये आंसर आपको कहाँ पर मिलेंगे, ठीक है ना। अभी तो ये मैं बात कर रहा हूँ इंडेक्स की, बट मैं बात कर रहा हूँ शेयर की। पर्टिकुलर शेयर भी तो भागता है ना, क्यों भागता है, क्यों गिरता है, वो सब चीज़ के बारे में अब अगर आपको जानना है तो आप हमारा कोर्स है, okay, basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, वो उसका इनसाइड मैं आपको देता हुआ नजर आऊंगा, आपको प्रूव करता हुआ नजर आऊंगा, आपको बताता हुआ नजर आऊंगा कि शेयर यहाँ से ही क्यों भागा, शेयर यहाँ से ही क्यों गिरा, आपको पता चलेगी। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, कंप्लीट कोर्स की एनालिसिस, ओके, पूरा कोर्स आपको बताया जाएगा, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है। एक बार कोर्स कंप्लीट किया, एक साल का एक्सपीरियंस ले लेना, जिस तरीके से मैं यहाँ पर बताऊंगा, पढ़ाऊंगा, फिर बाकी आप यहाँ पर खुद ही आप, आप एक साल बाद अपने आप को देखेंगे कि आप कहाँ पर हो। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो, कोर्स के बारे में डिटेल ले सकते हो। पोर्टफोलियो बड़ा है तो और अच्छी बात है। तो यहाँ पर एक बार इंक्वायरी करिए, इंक्वायरी का कोई पैसा नहीं है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो मार्केट है रिकवर होती हुई नजर आई, बट एक डेटा है जो मुझे यहाँ पर थोड़ा सरप्राइज कर रहा है। प्लस में मार्केट में भी जो ये तेजी हुई है, इससे मैं यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि तेजी आ गई है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पर तेजी नहीं है, यहाँ पर शायद एक गिरावट और आती हुई दिखाई दे सकती है। तो उसी चीज़ से रिलेटेड मैं यहाँ पर बातें करने वाला हूँ। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो एफ आईज और डी आईज का यहाँ पर डेटा है, जो यहाँ पर अच्छे खासे बाइंग लेवल पे नेट परचेज पे बैठे हुए थे, आज केवल 945 करोड़ रुपीस की बाइंग पे ही बैठे हुए हैं। और यहाँ पर आप देखिए मार्केट दो चार दिन से भाग रही है, बट जो डी आईज की एफ आईज की जो लगातार बिकवाली है ना वो बढ़ती ही जा रही है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी जब मार्केट भागा उससे पहले ही भागा और उससे पहले ही भागा, केवल यहाँ पर बिकवाली हुई है, खरीदारी नहीं हुई है। तो इस चीज़ को आपको क्या है समझना है। दूसरी बात करें ईयरली बेस पे, यहाँ पर डी आईज की है, ये देखिए डी आईज का डेटा है, ठीक है। और डी आईज का डेटा पर देखेंगे तो यहाँ पर इनकी लगातार खरीदारी हुई है, लगभग लगभग 47,000 करोड़ रुपीस का माल इन्होंने यहाँ पर खरीदा है। तो यहाँ पर एक राहत भी मिलती हुई नजर आती है कि कोई ना कोई डी आईज मतलब बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड्स ओके यहाँ पर खरीदते हुए नजर आ रहे हैं, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। ये एक थोड़ा सा आराम का विषय भी है, ठीक है। तो मिले जुले यहाँ पर नतीजे है, किसी को लगती है ये चीज़ें अच्छी है, किसी को लगती है ये चीज़ें बुरी है, तो वो बात अलग है। अब बात करते हैं यहाँ पर देखिए क्या रिकवरी हो गई है, क्या रिकवरी होती हुई नजर आ रही है, क्या यहाँ से चीज़ें रिवर्स हो सकती है, उस, उससे रिलेटेड मैं यहाँ पर आपसे बात करने वाला हूँ। तो आप देखेंगे स्मॉल कैप इंडेक्स ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा आप दूसरे इंडेक्स भी देखोगे वो भी ऊपर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिखाई देता है, तो यहाँ देखिए सबसे पहले अमेरिकन मार्केट पे चलते हैं। अमेरिकन मार्केट आपको क्या बता रहा है कि यहाँ पर ऑल टाइम हाई के आसपास अमेरिकन मार्केट चलता हुआ नजर आ रहा है, बट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखेंगे तो लगभग वन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। क्या नेगेटिव है पॉजिटिव है उसका एनालिसिस ओके यहाँ पर एक दो दिन के बाद पता चलेगा, ठीक है। मंडे को हमारे यहाँ भी छुट्टी है, ठीक है। मंडे को पता चलेगी कि यहाँ पर एग्जैक्टली क्या चल रहा है, ओके। और उसके हिसाब से हमें यहाँ पर लेना चाहिए, उसके हिसाब से हम देखेंगे कि एग्जैक्टली ये तेजी बिल्कुल हो चुकी है या खत्म हो गई है। नैस्डैक की बात करें तो यहाँ पर नैस्डैक को भी थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं कि नैस्डैक यहाँ पर क्या कह रहा है। तो नैस्डैक भी, नैस्डैक भी देखोगे तो आपको यहाँ पर ये पॉजिटिव दिखा रहा है। तो क्या है, मिले जुली चीजें यहाँ पर दिखाई देती है। तो इस चीज को आपको क्या करना है, फोकस करना है। अब बात करते हैं अपने यहाँ पर मार्केट की कि अपना यहाँ जो मार्केट है वो यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखिए जब यहाँ पर तेजी होती है ना तो आपने एक टर्म सुना होगा, हायर हाइज हायर लोज, ठीक है। तो जब मार्केट ऊपर जाती है ना तो हायर हाइज हायर लोज बना के ऊपर जाती है। सेम एज इट इज जब मार्केट नीचे आती है ना तो एक पैटर्न बनता है लोअर लोज लोअर हाइज का, ठीक है ना। वो पैटर्न के हिसाब से चीजें यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई देती है। तो क्या यहाँ पर लोअर लोज लोअर हाइज बनाता हुआ नजर आ रहा है? तो शायद इसका आंसर हो सकता है कि लोअर लोज लोअर हाइज बनाता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है यहाँ पर टच करे, टच करके फिर एक लो बनाता हुआ नजर आए, और गिरता हुआ नजर आए। तो हमेशा कॉशियस रहिएगा। ओके, प्रॉफिट है तो प्रॉफिट को बुक भी करना है। Okay, no loss no profit पे हो, दिख रहा है कि चीजें यहाँ से खराब हो रही है, और वो कैसे पहचानोगे? वो पहचान पाओगे अगर आपको कैंडल स्टिक का ज्ञान है, वो पहचान पाओगे अगर आपको अच्छी खासी एक्सपीरियंस है, ठीक है, वो पहचान पाओगे यहाँ पर जब आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर ये शेयर फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है, चीजें नीचे आ सकती है, ड्रास्टिकली नीचे आ सकती है, तो उस केसेस में आपको चीजें समझ में आएगी। जिनका विजन लॉन्ग टर्म का है, ठीक है, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है। जो स्विंग जो शॉर्ट करते हैं उसके लिए शायद एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है, और जो यहाँ पर केवल वेट बाइंग करके और फिर सेल करके पैसे कमाते हैं उनके लिए थोड़ा सा ध्यान देने वाला विषय है, स्विंग के लिए ध्यान देने वाला विषय है, ठीक है। चीज़ें नीचे आए तो हमेशा फ़ायदा तभी होता है जब आप चीज़ों को अच्छे लेवल पे नीचे के भाव पे लेते हैं। बट स्टिल याद रखिएगा, बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है हमेशा। ओके, मैं हमेशा कहता हूँ कि चीज़ों को सीखने पे ध्यान दोगे तो यहाँ पर पैसा बनेगा। तो क्या हो सकता है, क्या यहाँ पर देखिए, पहली बात तो यहाँ पर रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए नजर आया, ये अच्छी बात है, बट अभी भी पॉजिटिविटी मुझे नजर नहीं आती। दो तीन चीजें हैं जो यहाँ पर मुझे बताती है कि अभी जान नहीं है इस पर्टिकुलर इंडेक्स में। बेशक से हजार पॉइंट की रिकवरी हुई है बट जान नहीं है। तो अगर इसे सस्टेन कर जाता है तो अच्छी बात है, अगर इसे सस्टेन नहीं करता तो मुझे लगता है कि शायद यहाँ से या फिर यहाँ से दोबारा से चीज़ें नीचे आ सकती है। तो वो थोड़ा सा हमें यहाँ पर देखना है। क्यों? क्योंकि चीज़ें थोड़ी सी शॉर्ट टर्म के लिए बेकार है, बट लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ तो आपने दो तीन दिन पहले एक न्यूज़ सुनी होगी कि यहाँ पर जो पॉवेल साहब है, ओके, फेड के जो चेयरमैन है, उन्होंने बताया है कि हम इस साल में तीन रेट कट कर सकते हैं और शायद जो हमारा बॉन्ड मार्केट और दूसरी जो मार्केट बात कर रही है वो कर रही है कि यहाँ से जो अब नेक्स्ट मीटिंग होने वाली है जून में, उस टाइम यहाँ पर एक रेट कट आ सकता है। तो अगर ऐसे रेट कट आता है तो थोड़ी बहुत यहाँ पर रेट कट हो जाएगा। रेट कट से क्या फ़ायदा होगा? रेट कट से सिंपल फ़ायदा ये होगा कि जैसे ही रेट कट कम होगा मतलब इंटरेस्ट कम होगा, इंटरेस्ट कम होगा तो लोगों के पास पैसे जाएंगे, लोगों के पास पैसे आएंगे तो वो खरीदारी करेंगे। खरीदारी किसमें होगी? कुछ ना कुछ जाके खरीदेंगे उसके शेयर्स है, फिर उसके शेयर्स में मतलब रेवेन्यू ऐड होगा, ठीक है ना, प्रॉफिट ऐड होगा और फिर चीज़ें ऊपर जाती हुई नजर आएगी। तो शेयर तभी भागते हुए भी नजर आते हैं। तो शायद शॉर्ट टर्म में यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज में या थोड़ी बहुत गिरावट में या फिर इस चीज़ में इंडेक्सेस जा सकते हैं। मैं केवल स्मॉल कैप के बारे में बात कर रहा हूँ, बट दूसरे भी इंडेक्स को भी आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि शॉर्ट टर्म बेसिस पे चीज़ें थोड़ी सी बेकार हो सकती है, बट लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में चीज़ें इंटैक्ट है और जितना नीचे आता है एक अपॉर्चुनिटी बनेगी। ओके, इलेक्शन कहाँ पर है वो भी आपको पता है, ठीक है, किस तरीके से यहाँ पर इलेक्शन हो सकते हैं वो भी आपको पता है। और अगर डिसीजन वही आता है जो मैं सोच रहा हूँ, जो आप सोच रहे हो, तो फिर मार्केट के लिए और पॉजिटिव होता हुआ नजर आएगा। बट स्टिल बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने आप को प्रिपेयर करके रखना है हर तरीके से, ठीक है, प्रॉफिट को बचा के रखना है और हमेशा ट्रेड लेना जरूरी नहीं है। मार्केट में सही टाइम पे एक अच्छा ट्रेड लेके पैसा बनाया जाता है, उस चीज को आपको समझना है। बट बहुत सारे स्टॉक भी है जो कि अच्छे नजर आ रहे हैं, जो कि अपने हाइस को ब्रेक करते हुए नजर आते हैं, उनकी तरफ भी आप नजरें बना सकते हो। आप देखोगे, सर्च करोगे, आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी। बट स्टिल आप नहीं कर पाते, आपको सीखना है, ओके, किस तरीके से आपको सर्च करना है या साथ में काम करना है। तो हमेशा की तरह इन नंबरों को नोट कर लीजिए, कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, मैसेज करिए और साथ में हमारे साथ यहाँ पर काम कर सकते हो, सीख सकते हो। सीखोगे तो यहाँ पर पैसा जरूर बनेगा। तो बाइंग SELLING की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है और मार्केट में थोड़ा सा ध्यान से यहाँ पर काम करना है, क्योंकि अभी मैं पॉजिटिव नहीं हूँ, बट हो सकता है मैं गलत हूँ, बट स्टिल चीज़ें अगर मैं हो गया तो शायद मैं सही भी हो सकता हूँ। So thank you so much, God bless.